आज आप जंतर मंदर पहुंचे काला काला कपड़ा पहना तो मेरे पास कूरता था मैंने कूरता पहन लिया और बच्चों के विरोध परदर्सन में सामिल हो गया जिसको राजनीती लगती हो राजनीती समझ ले जिसको प्रोटेस्ट लगती हो प्रोटेस्ट समझ ले और जिसको लगता हो न्याय मांग रहे हो न्याय समझ ले काले कपड़े से डरता है इसलिए काला कपड़ा पहना ने उसकी रहली में चला जाना तू भी काला कपड़ा पहन के पता चल जाएगा आप गए थे मैं नहीं गया पर अंदभक्त जब जाते हैं मैं देखता हूं कि उनके चट्डी भी उतर वाली जाती है काला कपड़ा संदेश पहन के हम यह संदेश देना चाहते के सरकार होस में आजाओ देश तुम्हारे खिलाब खड़ा है चले जाओ आप भी चले जाओ यहां क्यों आइब अगर सारा देश मोदी जी के साथ है तो फिर आप लोग यहां क्या कर रहे हो समर्थन में आ रहे हैं आ यहीं कि अधक परिवार के लोग है आप देखेए जो वो है जग्रेट खली बो भी इतने वोगे चैंपेन बो भी कह रहें कि यहां राजीदी हो रही है वापस जाए अगर तुम कहो तो ठीक और हम कहें तो गलत ऐसे कैसे चलेगा भाई मतलब अगर खली ने कह दिया तो पत्थर की लखीर हो गई और जो बेटियों ने कह दिया तो जूट हो गया तो खाव जास तो ओ रही है ना कहां हो रही जास तो फाई-आर दर्ज हो गई है और कोट ने भी से दूड़े बाले कोड में आप साकेत कोड में इसकी मामला चली गई यहार हो रही है और तक जिर दो भाने के लिए आज़िक आप लोगों ने अगर गई आर गई तो जोड़ा प्रैक और क्या करनाटक कर रहे थे ना क्यों आप नी करते वोट आप नी देते किसी को करनाटक में हमारी बोट थी वो करनाटक की जंता ने देखा है करनाटक के लोगों से 40-40% कमिशन खाओगे तो जंता क्या करेगी तुमारा मतलब रांदिती कर रहे हैं आप लोग टुक्ले टुक्ले गैंग नहीं था क्या था कोई किसको मना किया है तुम भी आजाओ ये जंतर मंतर है हरा आदमी को करने का दिखा रहे हैं तुम भी आजा उले के राजपूत महासभा कह रही है कि हमारे पास्ट कैट से ज्यादा खेत हैं खलियान हैं ज्यादा ट्रेक्टर हैं हमारे पास बावर ना दिखाए हमें हमने किसी जाती या धरम के खिलाब हम लोग बोल रहे हैं हम लोग सरकार के खिलाब बोल रहे हैं हमें किसी जाती और धरम से कोई बाती तब कंचक्या कहां थी था जाब कांट हुआ ता उमती का मकान बने यह लाठी खा रहा था जब आत्रस कांड्ड तो लाठी खा रहे थे और यह जो जो आज हमें राजनीती बता रहें यह निर्भा कांड में कहते हैं यह चिन्वनंद कांड में कहते इंसे पूछो अगर करनाटक हारेंगे तो इनके पाप हराएंगे यार बेटियों को न्याय मंगाना मांगना इसको इसको तु सामने आखे कर ताकि इनके कैमरे में आल भी यहां से बसे की बात का कर रहा है एसे जड़ा कितने सवाल है तेरी अंदर कर आज तेरे सवाल कि लोग जा रहा हूं कि सरकार बोल रहा है यह नहीं इक एक इ η प्रण्थी पैस्हीं तब नहीं कर आंना है। कगज का सर्टिप्रिवगेट मिला था। उसपे दिखाओ नम हो एक जाती का नम हो एक धर्रम नम हो यह एक स्टेट का नाम हूँ उस पे क्या लिखा बदा तुही पत्रकार मोद है लिख जब खुद को निहीं पता तो भारत लिखा है तो यह बेटी किसकी हूई वारतिय बेटी है सादी बेटिय भारतिय ही हुथ आज क्यों कह रहे हो तुम जाती हो दरम में क्यों बाट रहे हो तो हर्याना से तीन लड़कियों को केवर समझ रहे हैं अरे ताउच जब उसकी भान नहीं आरी पविताफ होगा वो कुछ पहटी घर में आराम से इसके खिलाब बोल रही है तो फिर क्या अगर मेरे परिवार के लोग मेरे खिलाब बोले तो नियाय मांगना छोड़ दो अच्छा इसा अंदोलन है जा अपनी घर के लोग को नहीं समझा पा रहे हैं देश को क्या समझाएंगे मोदी अपनी पत्री को नहीं समझा पाया तो देश क्या चलाएगा जाओ जी प्रदान मंत्रिक बाद है शरवाच देश के एक पतपर जो तेश का नोकर है वहां तंखा लेता इस देश के जनता के टेक्स के पैसे की योगी जी ने कहा है कर नाटक में अजैस की डेस का विरोध है और बेटियों का विरोध इस देश की गद्दारी है जब जब जवाब दो लधार कोन हैं जो श्चावर देश एक वीडियो दिखा दे मुझे कहा लिख रहा अच्छा पपू यादव जी आके जो बोलके उन्हें नारे लगवाएं आप पर पूरा पूरा तो बैकेंड उस वाइट सो किसका है रात देखा था जैसे उसकी मामर्गी ओ चेहरा देखा था उसका क्या हो गता करनाटक में हारी इसंधी जो सौ करोड की रिशत लेकर के तीहर जहता हूं उस पर देश विश्ग करेगा कैसे यह फालए मसम इस उसके घरेग उंगाणिए लुक्त्यां नारे लगे थैं मनुवाद मुर्दाबाद पैटियों को बीडिकता क्या हो रहा है और जब नहीं मिलेगा सम्विधान नहीं बचा सम्विधान को खतम करके द्वारा नहीं सम्विधान के द्वारा नहीं हुटी सम्विधान में लिखा है कि अगर आपके साथ अन्याय होगा तो पुलिस आपकी अफ़ायार दर्ज करेगी क्यों नहीं इतने दिन से करी यह तो जब सुप्रिम कोट का डंडा चला उससे डरे सुप्रिम कोट तो पहले भी था क्यों नहीं कराई अब आपको जब कानून का पत करने चलते हो मनुवाद है यह मनुवाद है इसका एक ही जबाब है देश में सम्विधान का राज नहीं और देश में लोकतंत्र नहीं क्या कमी है क्या उनकी नस ब्रजभूसन के हाथ में है क्या उनके कच्चे चिट्टे ब्रजभूसन के हाथ में है अगर मोधियर अमिस्सा चुप है करी है जेपीं संस्कारी पार्टी संस्कारी है और किस का नाम नीवाण है उनकी बेटी हो खरके जब तुझा अगर हिंदू के ठेकेदार कहा है जब बोड चाहिए तो देश का हराद में हिंदू होता है और जब न्याय चाहिए तो जाती और धरम में बाट देते हो आज यह बेटी हिंदू नहीं है जबादे पत्रकार बहुत देर से सवाल कर रहे हो बोचो उनका जुमला क्यों है वही सरकार यह भी कहती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और बेटी पढ़ाओ देखिए बेटे तो कन्या है तुझे बता दू अभी तो कह रहा था सम्वेधानिक पत्पे बैटा है जो व्यक्ति सम्वेधानिक पत्पे बैटा है और उसकी जुबान भिचल जाती है देश की बेटियों से माफी मांगी थी मांगी है और वो सब्ध मैं कह नहीं सकता बहुत उसी तरह अनुपध की तरह अनपड नहीं हो और किया जाएगा तो मोदी ही जाएगा तो मोदी ही जाएगा तो मोदी ही CRM पहले से तुझे कैसे बता दे कोट का फैसला तुझे पता का होगा वह पंचाज का फैसला पंच बैठेंगे क्या प्रवेंटिंग पर वेल्डिंग होगे कैसे आओगे कोड हम तो आ रहे हैं अप्या है लिए जो चार चार अजार बुल्डोजर बता रहे हैं वो देखेंगे विचारे कैसे आएंगे